हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग का वो दिन आ गया है दोस्त, जिस समय हम लोग Tense का आखिरी पड़ाव पे हैं। हम लोग Present Tense पढ़े, Past Tense पढ़े, फ्यूचर पढ़े, प्रेजेंट का एक अलग तरह का डिफिनीशन पढ़े। आज हम लोग Tense के structure को साबित करेंगे कि वो structure वही क्यों होता है, कोई और क्यों नहीं होता। बहुत सारे लोगों को बताए, आज आपकी बारी है, सिखा रहे हैं हम आपको, ध्यान से देखिएगा, बहुत मज़ेदार चीज़ है। इसको समझने के पहले थोड़ा सा चीज़ हम आपको समझाना चाहेंगे, वर्ब का फॉर्म। वर्ब का फॉर्म जब तक आप नहीं समझेंगे दोस्त, बहुत मुश्किल हो जाएगा इस चीज़ को बता पाना, ठीक है। चलिए पहले वर्ब का फॉर्म सीखेंगे, वर्ब का फॉर्म कैसे चलता है और क्यों यूज होता है। <clears throat> चलो यहां मान लेते हैं we one है दोस्त, ठीक है, ये we to है, ये we three है, ये we four है, वी फाइव है। इसका एक्चुअल मजा दोस्त आपको अंतिम में समझ में आएगा, कैसे इसको समझते हैं, इसका अंतिम मजा अंतिम में है दोस्त। अब we one का यूज कैसे करते हैं आपको पता है? We one का मतलब क्या होता है, हम सबका मतलब समझाते हैं, कहां यूज होता है, कैसे यूज होता है। We one का जो यूज होता है ये, ये हो गया आपका प्लूरल फॉर्म इन प्रेजेंट, ठीक है। We to का मतलब क्या हो गया? पास्ट फॉर्म, ये प्रेजेंट में है प्लूरल, ये है पास्ट का फॉर्म है, ठीक है। We three क्या है? अब यहां से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, बहुत ध्यान से समझिएगा, इधर बहुत काम का चीज है। इसको पहले बता दें, ये है singular form, singular form of verb in present. देखिए दोनों में क्या अंतर है, we one और वी फाइव में क्या अंतर है। जो we one है ये प्लूरल फॉर्म इन प्रेजेंट है, plural form of verb in present. ये क्या है? पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, और ये क्या है? Singular form of verb in present. Clear है? अब यहां देखिए we three में <clears throat> ये जो है हमारा पास्ट पार्टिसिपल है, पास्ट पास्ट पार्टिसिपल है। पास्ट पार्टिसिपल का मतलब क्या होता है दोस्त? इसका इस्तेमाल कहां करते हैं? सबसे पहला कैसे करते हैं पास्ट पार्टिसिपल का इस्तेमाल कैसे करते हैं दोस्त? सबसे पहला इस्तेमाल करते हैं एडजेक्टिव के रूप में, दूसरा एडजेक्टिव के रूप में। क्लियर है दोस्त? बहुत ही इंपॉर्टेंट है एडजेक्टिव, ये समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, एडजेक्टिव के रूप में करते हैं। और दूसरा कैसे इस्तेमाल करते हैं इसका इस्तेमाल, बताइए, कुछ ध्यान में है? इसका इस्तेमाल करते हैं जब काम पूरी तरीके से खत्म हो गया रहता है, काम पूरी तरीके से खत्म हो गया रहता है। ठीक है, क्या बोलेंगे इसको? काम जब पूरी तरीके से खत्म हो गया हो। ध्यान दीजिएगा जो जो हम बोल रहे हैं, जब काम पूरी तरीके से खत्म हो गया रहता है तब हम लोग वहां पर पास्ट पार्टिसिपल यानी भी थ्री का इस्तेमाल करते हैं, एडजेक्टिव के रूप में भी थ्री का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, और भी फोर का इस्तेमाल ये क्या है, इसको बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। क्या बोलते हैं दोस्त? प्रेजेंट, प्रेजेंट पार्टिसिपल है ये। इसका इस्तेमाल कहां करते हैं? एडजेक्टिव के रूप में करते हैं दोस्त। दूसरा नाउन के रूप में करते हैं दोस्त इसका इस्तेमाल। तीसरा और बताइए, और बताइए कहां इस्तेमाल करते हैं? <clears throat> इसका इस्तेमाल करते हैं जब काम अभी वर्तमान में चल रहा हो तो। काम यदि वर्तमान में चल रहा हो तो, यानी इतने सारे जगहों पर हम लोग प्रेजेंट पार्टिसिपल का इस्तेमाल करते हैं, यानी भी फोर का इस्तेमाल करते हैं। कहां कहां पे? एडजेक्टिव के रूप में, नाउन के रूप में, काम यदि वर्तमान में चल रहा हो तो, इन तीनों जगहों पर हम लोग प्रेजेंट पार्टिसिपल का इस्तेमाल करते हैं। पास्ट पार्टिसिपल का इस्तेमाल कहां करते हैं? एडजेक्टिव के रूप में, और जब काम पूरी तरीके से खत्म हो गया हो तो करते हैं। ये क्या है? पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, यानी वर्ब का पास्ट फॉर्म। जैसे हम लोग प्रेजेंट की बात करते हैं ना दोस्त, जो बीत गया पास्ट, पास्ट के लिए। ये क्या है? भी वन जो है प्लूरल फॉर्म ऑफ वर्ब है, वर्ब का प्लूरल फॉर्म है प्रेजेंट में। और वी फाइव क्या है दोस्त? वर्ब का सिंगुलर फॉर्म है प्रेजेंट में। क्लियर है? कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं, समझना बहुत जरूरी है, हम सब इसी का इस्तेमाल करेंगे दोस्त हर जगह पे। क्लियर है? <clears throat> जैसे मान लेते हैं गो लिखते हैं, तो यहां क्या लिख देंगे? वेंट। यहां क्या लिख देते हैं दोस्त? गॉन। यहां क्या लिख देते हैं? गोइंग। यहां क्या लिख देते हैं?
गोज, ऐसे ही होता है ना, ये तो हम लोग जानते हैं, सबको जानते हैं, एवरीवन नोज दैट। तो बोलेंगे सर इसमें बुराई क्या है? वो कोई बुराई नहीं भैया, हम लोग को तो यही जानना ही है, सीखना ही है। हम आपको पहले ही बताएं कि हम लोग सब जानते हैं, बट क्यों हम लोग को ध्यान में नहीं है, बस हम वही आपको बस रिमाइंड करा रहे हैं दोस्त। जैसे <clears throat> यहां मान लेते हैं प्ले है दोस्त, play, played, played, playing, plays, ठीक है दोस्त, यहां तक में तो कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोगों को, ग्रेट। अब कुछ और भी चीज हम लोग बात करते हैं, जैसे बी, बी जानते हैं ना दोस्त, बी वॉज बीन ऐसे चलता है। तो बी का मतलब क्या होता है, बी क्या है, एक तरह का एक्सुलरी वर्ब उस पॉइंट पे जो हम लोग यूज करते हैं उसके लिए हम लोग बी का इस्तेमाल करते हैं, टू प्लस बी, ऐसे ना करते हैं ना दोस्त, I am to go, you are to come, ऐसे करके हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर प्लूरल फॉर्म में आर चलता है, एट सम एक्सटेंट पे एम भी चलता है, ठीक है। इसका पास्ट क्या होगा, वाज होगा। अब वाज होगा तो वर भी होगा ना दोस्त, दोनों होगा ना सिंगुलर प्लूरल में। इसका क्या होगा, यहां पर बीन, ठीक है, यहां पर क्या होगा, बीइंग, और यहां पर क्या होगा, सिंगुलर फॉर्म है दोस्त, तो क्या होगा, इज, ध्यान में है, इज होगा। कोई दिक्कत, क्लियर है। अब क्या होगा, हैव है, क्लियर है, तो यहां पर क्या होगा, हैव तो क्या है, we one है, तो we to क्या हो जाता है, हैड, we three क्या हो जाता है, हैड, we four क्या हो जाता है, हैविंग, और वी फाइव क्या हो जाता है दोस्त, हैज। कोई दिक्कत है यहां तक में, have, had, had, having, has, कोई दिक्कत? ये तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं। तो आप बोलेंगे सर तो हम सब जानते हैं। अरे भैया हम कहां बोले कि आप नहीं जानते हैं, बहुत अच्छी बात है, जानते हैं तो अच्छी बात है, हम खाली रिमाइंड करा रहे हैं, बस इतना ही तो मेरा काम है। Be, was, been, being, is, have, had, had, having, has, clear? यहां तक में कोई दिक्कत नहीं दोस्त। अब हम लोग इस फॉर्म को ध्यान में रखिएगा, हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे। एक दो और लिख देते हैं दोस्त, थोड़ा ज्यादा मजा आएगा। Burn, burnt, burnt, बर्निंग, बर्न्स, ऐसा भी हम लोग लिखते हैं। हम दो चार ऐसे लिख दिए ताकि आपको थोड़ा समझना आसान हो जाए, ठीक है। यहां पर डू, यहां डिड, यहां डन, ऐसे लिखते हैं ना भैया। यहां पर डूइंग, यहां डज, ऐसा ही होता है। क्लियर है? इसको ध्यान से क्या कीजिएगा, इसको पॉज करके इसको एक बार अपने कॉपी पे फेयर कर लीजिएगा दोस्त, और इसको सामने रखिएगा। क्लियर है? इस पूरे चीज को अपने सामने रखिएगा, जो हम आपको सिखाएंगे इसको सामने रख के ही सारा काम कीजिएगा। क्योंकि हमको तो सब ध्यान में है इसलिए हम फटाफट बोलेंगे, और आपको क्या करना है, इसको अपने कॉपी पे ऊपर में लिख के रखना है, उसके बाद अब जो बताएंगे वो आपको ध्यान देना है। क्लियर है? हेलो दोस्तों, कैसे हैं? हम लोग पिछले वीडियो में क्या पढ़े, Tense का structure हम लोग साबित कर रहे हैं। पिछले वीडियो में पढ़े Present Tense के structure को हम लोग साबित किए। आज हम लोग Past tense के structure को साबित करेंगे कि आखिर Past tense का structure वही क्यों होता है, कुछ और क्यों नहीं होता। हम लोग सबसे पहले क्या सीखे दोस्त, Tense का structure. Tense का structure क्या सीखे थे, subject plus verb plus object सीखे थे दोस्त, यही था ना। ये Tense का structure था। किसका था? Tense का था। हम लोग present tense का क्या पढ़े दोस्त, subject plus V one V five plus object पढ़े, यही था ना। आज पढ़ेंगे Past tense का दोस्त। Past tense का जो structure होता है ना दोस्त, subject plus V two plus object होता है। तो आप पूछेंगे सर यही क्यों होता है? याद है आपको हम लोग वर्ब वाला जो सेक्शन पिछले वीडियो में पढ़े थे, हम उसको इस वीडियो में भी लगा देंगे आपको, ताकि आपको समझना ज़्यादा आसान हो जाए। वर्ब का सारा form V one, V two, V three, V four, V five, उसका वीडियो को हम इस वीडियो के साथ भी कनेक्ट कर देंगे, आपको समझना आसान हो जाएगा। क्लियर है? तो आप उसको समझ लेंगे, उसके बाद इसको आप समझेंगे तो बहुत मजा आएगा दोस्त। Past tense को समझना बहुत ज़रूरी है। तो यही क्यों होता है, तो हम आपको क्या सिखाते हैं, present tense का structure आप याद कीजिए। सब हमेशा पहला डेफिनेशन ही बहुत इंपॉर्टेंट है। काम का अगर असर होता है तो present tense, काम का असर नहीं होगा तो वो Past tense हो जाएगा। क्लियर है? यहां तक तो हमको पता था। अगर उसका असर नहीं है, काम का असर नहीं है, तो काम का असर नहीं दिखाने के लिए क्या होता है, पास्ट हो जाता है। पास्ट मतलब V two, second form of verb. याद होगा आपको, हम लोग जो structure बनाए थे उसमें आप देखिएगा, हम लिंक में भी डाल देंगे और वीडियो में भी डाल देंगे, सब जगह हम इसको डाल देंगे, आप ध्यान से देखिएगा।
जो we to होता है क्या होता है? पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब होता है। मतलब वर्ब का वह रूप जिससे हमको काम का असर नहीं दिखता है, काम का असर नहीं दिखाने के लिए हमको we to दिखाना पड़ता है। We to लगाने का मतलब है काम का असर नहीं है, यानी जहां पर काम का असर नहीं होगा वहां we to का यूज करते हैं। क्लियर है? यानी कि पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब। तो हम लोग यहां पर क्या लगाएंगे? We to. देखिए subject plus verb plus object, subject plus verb. यहां पर we one we to क्यों, वी फाइव क्यों लगाते हैं? अरे दोनों तो वर्ब ही है ना, एक प्लूरल के लिए लगाते हैं, एक सिंगुलर के लिए लगाते हैं। प्रेजेंट में सिंगुलर के लिए अलग यूज होता है, प्लूरल के लिए अलग यूज होता है। एक के लिए we one, एक के लिए वी फाइव। यहां पर सिंगुलर प्लूरल कुछ होता ही नहीं दोस्त, सबके साथ we to लगता है, यानी काम का असर नहीं है तो we to लगा है। इसलिए यहां पर भी देख रहे हैं सेम structure है ना, subject plus verb, verb, verb. ध्यान दीजिए, verb object, verb object, verb object. अब समझ में आया, सब structure सेम होता है। तो अब इसका चारों structure हम लोग सीखेंगे। क्लियर है? सबसे पहले सीखते हैं सिंपल पास्ट। सिंपल पास्ट, इसका structure क्या होता है दोस्त? Subject plus V two plus object. अब we to हो गया दोस्त, आप देख रहे हैं यहां पर अब we to है, we to है। क्लियर है? सेम structure है, सिंपल पास्ट। यानी कोई आपसे अगर पूछता है Past tense का structure बोलो भैया, तो आपको ये बताना है subject plus V two plus object बताना है। तो बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, ये Past tense का structure है, सिंपल पास्ट का नहीं, क्योंकि चारों का structure यही होता है दोस्त, एकदम दिमाग में डाल के रखिएगा। पास्ट कंटिन्यूअस, इसका structure क्या होता है? Subject plus was were plus V four plus object. आप बोलेंगे सर यहां पर तो आप वाज वर लिख दिए सर। अरे भैया आप वर्ड फॉर्म तो देखिए, we one we to में क्या लिखे थे? बी वॉज बीन लिखे थे ना भैया, तो बी मतलब क्या था? एम या आर था। We to का मतलब क्या था? वाज या वर था। आप देखिए उसको, हम इसलिए बोले हैं कि उसको वर्ब का फॉर्म को सामने रखिएगा, वर्ब का फॉर्म को सामने कॉपी पे रखिएगा, उसके बाद इसको पढ़िएगा। आप हम जो बोलेंगे फट से वहां मिला के देखिएगा, अच्छा अच्छा सर यहां बोले हैं, देखिए ये वाला है, मैच करेगा आपका। We one we to, यहां पर क्या हो गया? We to. अब वर्ब प्लस फोर को इसको अगर ऑब्जेक्ट आप कंसीडर कर लेंगे तो subject plus V two plus object हो गया ना, मिल गया आपको सेम structure. यहां देखिए ये तो हुआ structure को साबित हम लोग किए। अब आप बोलेंगे सर अब ये बताइए कि यही क्यों हुआ दूसरा क्यों नहीं। देखिए पास्ट का मतलब क्या हुआ? आपको देखिए जो यहां लिखा है बस हम उसी को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, जो नाम है ना बस नाम को जस्टिफाई कर रहे हैं। पास्ट है, पास्ट का मतलब क्या होता है? जब काम का असर नहीं होता है तो हम लोग को पास्ट लगाना पड़ता है। काम का असर नहीं होने के लिए हमको we to दिखाना पड़ता है, क्योंकि काम का असर नहीं है, हम लोग यहाँ we to लगा दिए। अब काम का कंटिन्यूएशन है, काम का कंटिन्यूएशन मतलब काम अभी भी जारी है, मतलब जिस वक्त की ये बात हो रही है उस वक्त उस काम जारी था। जब काम का कंटिन्यूएशन दिखाना पड़ता है तो हम लोग को वर्ब का चौथा फॉर्म लिखना पड़ता है। वर्ब का चौथा फॉर्म we four हम लोग ऑलरेडी मेंशन किए हैं। यानी उस समय में जब काम का असर नहीं था उस समय वो काम चालू था, यानी कि we four लगाना पड़ा हमको। आप सोचिए यहां पर हम लोग ना we one लगा सकते हैं, ना we to लगा सकते हैं, ना we three लगा सकते हैं, ना we four, we five लगा सकते हैं, ना we four. तो इसमें लगाना क्या है, हमको काम कंटिन्यूएशन दिखाना है, we four लगेगा, बाकी नहीं लगेगा। काम कंटिन्यूएशन दिखाना है ना तो हमको we four चाहिए। हो गया। अब पास्ट परफेक्ट दिखाते हैं दोस्त। पास्ट परफेक्ट में क्या होगा? Subject plus had plus V three plus object. अब देखिए हैड क्या है हमारा, फिर वही बात, वर्ब का फॉर्म देखिए, हैड हमारा we to है, सब्जेक्ट हो गया, हैड हमारा we to हो गया। अगर पूरे को ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट कर लें तो ऑब्जेक्ट हो गया, सेम फॉर्म आ गया ना दोस्त। यहां देखिए same structure, same structure, same structure, हर जगह structure सेम ही है दोस्त Past tense का। अब आप बोलेंगे सर यहां we three लगाए, यहां पर भी we to लगाए, दो काम क्यों किए? अब देखिए इसको समझिए बहुत ध्यान से, बस इसी को समझिए ना, जो नाम लिखा है ना बस नाम से ही सब सब डिफाइन है। पास्ट है मतलब काम का असर नहीं है, काम का असर नहीं के लिए we to चाहिए तो we to दिखा दिए, we to लिखा ना भाई। अब काम परफेक्ट है नहीं, काम पूरी तरीके से खत्म भी हो गया है, काम पूरी तरीके से खत्म भी हुआ है, तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, आपको वर्ब का फॉर्म यहाँ देखिए, वर्ब का जो थर्ड फॉर्म होता है उसका इस्तेमाल क्यों करते हैं, एडजेक्टिव के रूप में करते हैं, और जब काम पूरी तरीके से खत्म हो जाता है तो उसके लिए करते हैं। यहां पर काम क्या है, परफेक्ट हो गया है, यानी कि काम पूरी तरीके से खत्म हो गया है, तो उसके लिए हमको क्या चाहिए, वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना पड़ेगा दोस्त, क्योंकि काम को हमको पूरा करके दिखाना है ना, तो काम पूरा हो गया और काम का असर को नहीं होना दिखाना है, इसलिए हम लोग को यहाँ we to के लिए हमको को डमी वर्ब चाहिए, जो हम लोग यहां पर हेड लगाए हैं दोस्त। ठीक है, क्लियर हो रहा है? हमको सब जगह वर्ब ही इस्तेमाल करना होता है, लेकिन वर्ब हमारे पास नहीं है क्योंकि हम एक वाक्य में एक ही चीज के लिए दो वर्ब नहीं लगा सकते हैं। तो एक ही वर्ब लगाएंगे तो दूसरा काम के लिए क्या लगाना पड़ेगा, एक डमी वर्ब चाहिए हमको, एक डमी वर्ब का रूप चाहिए। डमी वर्ब का रूप में हम लोग यहां पर हैड का फॉर्म लगा रहे हैं दोस्त। हम लोग प्रेजेंट में हैव लगाते थे, यहां पर हम लोग हैड लगा रहे हैं। क्लियर है? ठीक है।
Past perfect continuous tense. अब देखिए जो नाम लिखा है ना, बस हम लोग उसके हिसाब से कर दे रहे हैं। Had plus been plus V four plus object. अब देखिए जो नाम लिखा है ना, बस इसको यहां देख लीजिएगा। नाम क्या है? पास्ट है, काम का असर नहीं होना है, काम का असर नहीं होना है, काम का असर नहीं होगा we to से। अगर पूरे को आप ऑब्जेक्ट मान लीजिए, क्या हो गया? Subject plus V two plus object, structure same हो गया ना भैया, हो गया ना, सेम चीज हो गया। अब आपको यह बताना है कि आखिर यही क्यों होता है, दूसरा क्यों नहीं होता है। अब उसका जवाब देते हैं आपको। पास्ट दिखाने के लिए आपको क्या चाहिए? We to चाहिए, एकदम क्लियर है, इसमें कोई किंतु और परंतु नहीं है। पास्ट मतलब जिस काम का असर नहीं है तो वो we to होगा, तो we to एक लगा दिए हैं, we to देखिए यहाँ लगा हुआ है, we to है ना भैया, ये देखिए we to. अब आप बोलेंगे सर परफेक्ट है, काम का कंटिन्यूएशन को भी दिखाना है और उसको परफेक्ट भी दिखाना है, तो जो वर्ब होगा वो काम जो भी वर्तमान में चालू होगा वो मेन वर्ब हमेशा यूज होगा। जो काम अभी हो रहा है उसको मेन वर्ब में यूज करना हमेशा। तो काम अभी हो रहा है क्या, तो उसको कंटिन्यूएशन दिखाएंगे। कंटिन्यूएशन दिखाने के लिए हमको we four चाहिए, तो we four लिख दिए हैं यहाँ पर, क्योंकि दूसरा कुछ हो ही नहीं सकता, ना we one हो सकता है, ना we to हो सकता है, ना we three हो सकता है, ना वी फाइव हो सकता है। तो बचा क्या, V four, V four use कर दिया। अब उसी काम का एक हिस्सा को पूरा भी हो गया है, ठीक है, काम जो हो रहा था उसी का एक टुकड़ा पूरा भी हो गया है। तो जो काम पूरा हो गया तो उसके लिए हम अलग से तो वर्ब लगा नहीं सकते, हमको वहां पर एक डमी वर्ब चाहिए, और वो भी डमी वर्ब का कौन सा रूप चाहिए, तो थर्ड फॉर्म चाहिए। क्यों? काम पूरा हो गया ना भैया, जब काम पूरा हो जाएगा तो थर्ड फॉर्म लगाना ही पड़ेगा। तो हम लोग यहां पर we three लगाएंगे, यानी कि ये बिन बन गया, यहां पर we four बन गया। कुछ फंडा क्लियर हो रहा है दोस्त? इस तरह से आप समझेंगे क्या subject plus V two plus been plus V four plus object कैसे हम लोग इसको लगाएं, क्योंकि इसके अलावा दूसरा कोई चारा ही नहीं है। आप कोई भी यूज करके देखिए, V one, V two, V three, V four, V five, आपके पास ऑप्शन ही नहीं बचेगा दोस्त। और ये सारा सिर्फ उसी से पांचों वर्ब का फॉर्म से ही पूरा ये structure दौड़ता है और दूसरा से दौड़ता ही नहीं है दोस्त। क्लियर है? इस तरह से जो हम आपको बोले थे, प्रॉमिस किए थे कि हम आपको सारा structure सिखाएंगे, क्यों यूज होता है, दूसरा क्यों नहीं यूज होता, आपके सामने है दोस्त। आप एक छोटा सा काम जरूर करें, इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें दोस्त, बहुत जरूरी है, क्योंकि इस तरह का इंफॉर्मेशन जितने लोगों के पास जाएगा सब लोग इसे सीखेंगे, ठीक है। और इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि हम आपको जो भी सिखाएंगे, वॉइस सिखाएंगे, नरेशन सिखाएंगे, प्रीपोजन सिखाएंगे, डिटर्मिनर सिखाएंगे, क्लॉज सिखाएंगे, सब में कुछ ऐसा ही अजूबा चीज आपको सिखाएंगे दोस्त। हर एक चीज में हम आपको अजूबा देने वाले हैं।
ज़्यादातर वो चीज़ जो आप नॉर्मल बुक्स में नहीं देखते हैं, क्योंकि आपको बहुत सारा इंफॉर्मेशन ऐसा भी मिलेगा दोस्त जो हम लोग सोचे नहीं हैं, हम आपको देंगे। उसके लिए दोस्त आपको क्या करना पड़ेगा, अपने आप को नोटिफाई करके रखना पड़ेगा, जाके जो भी हम भेजें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। तो जितना हो सके अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्त, और लाइक कीजिएगा तो बहुत मजा आएगा, क्योंकि बहुत मोटिवेशन मिलता है आपसे। आप पता है, आप जब लाइक करते हैं ना तो लगता है ना कि हाँ मेरा वीडियो कोई देखा, मेरा बच्चा कोई सीखा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, आप जब सीखते हैं तो हमको बहुत मजा आता है। चलिए अभी मिलते हैं future tense में दोस्त, future tense को सीखेंगे, उसमें और भी मजा आएगा, ठीक है। Thank you दोस्त, जय हिंद।